दोस्तों नमस्कार, good evening, good evening all of you. दोस्तों बज चुके हैं नौ और जल्दी से जल्दी आ जाइए लाइव। दोस्तों लाइव हमारा सेशन शुरू हो चुका है। तो महादेव बैच अब की बार सरकारी दामाद बन के रहेंगे। दोस्तों जुड़ जाइए, जल्दी से जल्दी जुड़ जाइए। तो दोस्तों HPSSC Hamirpur बोर्ड के जो एग्ज़ाम एच जो एग्ज़ाम आपका प्रीवियस ईयर के जो भी क्वेश्चन पेपर हुए हैं दोस्तों, तो पिछले तीन वर्षों के प्रश्न पत्र हम हल कर कर आपके सामने लेकर आए हैं। दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए, जल्दी से जल्दी लाइव आने की कोशिश करें। दोस्तों नौ बज चुके हैं और दोस्तों आज हम एक और पेपर डिस्कस करेंगे जैसा कि मैंने आपको बताया था। और दोस्तों अगर आप हमारे telegram Group से नहीं जुड़े हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। वीडियो जब आपकी लाइव सेशन समाप्त हो जाएगा उसके बाद आप जो है telegram Group से भी जल्दी से जल्दी जुड़ें। तो दोस्तों लाइव आएँ, कमेंट करें, ठीक है, अपनी अटेंडेंस हेलो कर कर लगाएं। दोस्तों जल्दी से जल्दी जो है वो लाइव आएँ, लाइव जल्दी से जल्दी। तो दोस्तों शुरू करते हैं अब। तो दोस्तों आज हमारा जो HPSSC Hamirpur board के प्रीवियस क्वेश्चन पेपर का सेट जो है ये सिक्स है। तो दोस्तों जल्दी से जल्दी ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक जो है वीडियो शेयर कीजिए आप। तो चलिए शुरू करते हैं, डिस्कस करते हैं क्वेश्चन। तो दोस्तों आपका काम क्या रहेगा, आपने एक तो वीडियो को शेयर करना है और ज़्यादा से ज़्यादा जो है आपने कमेंट करने हैं, ठीक है। तो 141 नंबर का प्रश्न आता है कि अजंता गुफाओं की जो चित्रकारी किसकी कहानी को चित्रित करती है। तो दोस्तों जो अजंता की गुफाएं हैं उनकी जो चित्रकारी है वो किसकी जो कहानी है वो चित्रित करती है। तो दोस्तों इसमें आपके पास ऑप्शन दिए गए हैं जातकों की, पंचतंत्र की, पुराणों की और त्रिपिटकों की, ठीक है। तो इसमें से जो सही आंसर होगा दोस्तों कमेंट करिए। देखिए दोस्तों मैं आपके कमेंट पढ़ रहा हूँ, जल्दी से जल्दी कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें वीडियो को। देखिए आपका शेयर बहुत कम आ रहा है, ठीक है। तो सीधे पहाड़ों से जल्दी से जल्दी जो है कमेंट करें और दोस्तों वीडियो को शेयर भी ज़्यादा से ज़्यादा करें। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा बिल्कुल सही जातकों से। तो जो अजंता गुफाएं हैं वो की चित्रकारी जो है वो किसकी कहानी को चित्रित करती हैं, तो जातकों की कहानी को जो है ये चित्रित करती हैं, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न हमारे पास आता है 142। तो देखिए 142 प्रश्न हमारे पास आता है, अष्टाध्यायी व्यवहार रखती है। तो अष्टाध्यायी जो है वो किस चीज़ का, तो व्याकरण से संबंधित जो है ये अष्टाध्यायी जो है वो व्यवहार रखती है। तो दोस्तों अष्टाध्यायी के जो है लेखक कौन है, तो जो आपने कमेंट करना है दोस्तों।
तो 143 प्रश्न हमारे पास आता है दोस्तों कि गुप्त लोग कमज़ोर थे, तो किस चीज़ में कमज़ोर थे दोस्तों? तो देखिए दोस्तों ये कमज़ोर थे, देखिए व्यापार और वाणिज्य में पूरे कुशल थे ये, प्रशासनिक प्रणाली भी इनकी ठीक थी, विज्ञान और तकनीकी में भी जो है ये वेरी ये जो थे इंटेलिजेंट जिसको हम बोल सकते हैं, लेकिन पुअर कमज़ोर किस चीज़ में थे? तो ये थे आपका वास्तुशिल्प, ऑप्शन डी रहेगा दोस्तों। ठीक है, तो कमेंट ज़्यादा से ज़्यादा आने चाहिए आप लोगों के। नेक्स्ट प्रश्न, तो पाल साम्राज्य की जो स्थापना किस किसने की थी? तो देखिए दोस्तों पाल जो साम्राज्य था उसकी स्थापना की गई थी दोस्तों गोपाल के द्वारा। ठीक है, पाल और गोपाल, ठीक है, तो पाल और गो लगा दिया आपने तो गोपाल, तो सही आंसर होगा गोपाल। उसके बाद आर्य समाज की जो प्रथम इकाई कब स्थापित की गई? तो देखिए दोस्तों आर्य समाज के संस्थापक किसे माना जाता है? दयानंद सरस्वती जी को। ठीक है, तो आर्य समाज के जो प्रथम इकाई कब स्थापित की गई थी? तो ये की गई थी देखिए दोस्तों 1877 में। ठीक है, 1877 ऑप्शन बी सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्ष 1684 में British East India East India Company ने एक प्रिंटिंग प्रेस कहाँ लगाई थी? तो देखिए दोस्तों इसका सही आंसर होगा दोस्तों बॉम्बे में। ठीक है, ऑप्शन सी। दोस्तों शेयर आपका काफ़ी कम जा रहा है दोस्तों, शेयर कीजिए वीडियो को, फैला दीजिए, पहाड़ों में फैला दीजिए वीडियो को दोस्तों। नेक्स्ट प्रश्न हमारे पास आता है, वर्ष 1905 में लॉर्ड कर्जन के द्वारा निम्न में से किसे जो समंत या नाइट नाइट वुड की उपाधि जो है वो प्रस्तुत किया था? 1905 में लॉर्ड कर्जन के द्वारा दोस्तों किसे किया था? 1905 में, याद रखिए दोस्तों 1905 में किसे किया था? लॉर्ड कर्जन के द्वारा नाइटहुड की जो है उपाधि किसको दी थी? तो दोस्तों ये दी थी फिरोज शाह मेहता को, ऑप्शन बी रहेगा दोस्तों, फिरोज शाह मेहता, ऑप्शन बी। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न हमारे पास आता है दोस्तों, नेक्स्ट प्रश्न क्या रहेगा दोस्तों? नेक्स्ट प्रश्न हमारे पास रहता है, फैला दीजिए जल्दी से जल्दी, और लाइक शेयर में कमी आनी नहीं चाहिए दोस्तों, लाइक शेयर ज़्यादा से ज़्यादा दबाइए, एक ही बार दबाना है दोस्तों पर, ठीक है, नहीं तो लाइक डिसलाइक लाइक डिसलाइक चलता रहेगा, ठीक है, लाइक अनलाइक। तो दोस्तों आपको यदि सेशन अच्छा लग रहा है तो दोस्तों शेयर कीजिए अपने दोस्तों को, उनको भी जो है आप सरकारी दामाद नहीं बनाना चाहते तो दोस्तों शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा। दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न हमारे पास आता है, वर्ष उन्नीस सौ आठ, उन्नीस सौ अट्ठाईस में किसने कर नहीं का अभियान चलाया था? तो दोस्तों किसने चलाया नहीं चलाया, जो किसने चलाया था ये कर नहीं का अभियान। देखिए दोस्तों लाइव आने का यही उद्देश्य होता है, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक शेयर कीजिए वीडियो को, लाइक कमेंट शेयर रुकना नहीं चाहिए आपका, ठीक है।
तो दोस्तों मज़ा तभी आता है। तो सरदार वल्लभ भाई पटेल ने जो है 1928 में कर नहीं अभियान जो है वो शुरू किया था। कर नहीं अभियान किसने? जो सरदार थे, सरदारों के सरदार वल्लभ भाई पटेल, इन्होंने जो है ये अभियान चलाया था दोस्तों। नेक्स्ट नेक्स्ट प्रश्न हमारे पास आता है कि पंचशील के सिद्धांतों की घोषणा किसके द्वारा की गई? तो पंचशील के सिद्धांतों की घोषणा कौन था दोस्तों जिसके द्वारा पंचशील के सिद्धांतों की घोषणा की गई? तो हमारे देश के प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू जी, हमारे माननीय जवाहरलाल नेहरू मंत्री मुख्य जो है आपके प्रधानमंत्री जी, देश के सर्वप्रथम प्रधानमंत्री। तो दोस्तों इनके द्वारा जो है ये पंचशील के सिद्धांतों की घोषणा की गई थी। नेक्स्ट प्रश्न, चीन ने भारत पर आक्रमण किया था। तो दोस्तों कब किया था चीन ने भारत पर आक्रमण? तो दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा शेयर आपका नहीं आ रहा है दोस्तों, मज़ा तभी आता है जब आप कमेंट ज़्यादा से ज़्यादा करते हैं। दोस्तों बहुत कम लोग जुड़े हुए हैं। नेक्स्ट, तो देखिए दोस्तों अक्टूबर अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ में जो है ये चीन ने भारत पर आक्रमण किया था। दोस्तों कब किया था? तो ठोको लाइक, देखिए अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ में। दोस्तों ऑफिशियल आंसर की के ही अनुसार मैं प्रश्न के आंसर आपको बता रहा हूं। तो दोस्तों इसमें आपको कोई डाउट नहीं होना चाहिए, अगर डाउट है तो कमेंट कीजिए दोस्तों, कमेंट बॉक्स आपके लिए बना हुआ है। नेक्स्ट प्रश्न हमारे पास आता है, राजा राम मोहन राय एक जो अंगुआ थे, तो ये क्या थे राजा मोहन राय एक अंगुआ? तो देखिए दोस्तों इसका सही आंसर होगा जो पत्रकारिता में, जन आंदोलन में और राजनीतिक सु, जो सुधारण सुधारणा में, या ये सभी। तो देखिए दोस्तों राजा राम मोहन राय जो थे, बोलते क्या है राजा, राजा सब पर बस होता है, तो ये सभी ऑप्शन डी रहेगा दोस्तों। पत्रकारिता में भी, राजनीति में भी और जन आंदोलन सभी में जो है ये अगुआ थे, ठीक है, मतलब शामिल थे, यह सारे काम जानते थे। ठीक है दोस्तों, वंदे मातरम हमारा राष्ट्रीय गीत किसके द्वारा लिखा गया? देखिए दोस्तों वंदे मातरम, वंदे मातरम क्या है हमारा, कईयों को तो यही पता नहीं होगा कि वंदे मातरम है क्या, गीत या गान, कंफ्यूज हो जाते हैं भाई स्टूडेंट्स। तो कंफ्यूज आपने नहीं होना है, आप तो मुझे काफ़ी समझदार लग रहे हैं, कमेंट तो आपके आ नहीं रहे हैं, पर कमेंट ज़्यादा से ज़्यादा करिए दोस्तों। दोस्तों कमेंट आपके रुक रहे हैं, कमेंट रुकना नहीं चाहिए, शेयर कीजिए, वीडियो को फैला दीजिए, शेयर का बटन दबाइए, दोस्तों तक अपनी वीडियो जो है ये पहुंचाइए। लाइव सेशन हमारा चला हुआ है, डेली नौ बजे चलता है दोस्तों। तो देखिए दोस्तों वंदे मातरम हमारा राष्ट्रीय गीत किसने लिखा? तो देखिए दोस्तों ये लिखा हमारा बी एस चटर्जी, तो बंकिम चंद्र चटर्जी, बंकिम चंद्र चटर्जी, बी सी चटर्जी इसका ये जो है वो है। और दोस्तों वंदे मातरम तो हुआ तो, लेकिन राष्ट्रीय गान, ठीक है, राष्ट्रीय गान जनगण मन किसके द्वारा लिखा गया दोस्तों?
तो कमेंट करना है आपने दोस्तों, इन्हीं चार में से ऑप्शन होगा दोस्तों। देखते हैं कितने लोग कमेंट कर सकते हैं। इन चार ऑप्शन में ही जो है राष्ट्रगान के लेखक का नाम भी शामिल है। कमेंट मैं पढ़ रहा हूं दोस्तों। नेक्स्ट प्रश्न, नेक्स्ट प्रश्न हमारे पास आता है, निम्न में से क्या भारत के संविधान में राज्य सूची में शामिल नहीं है? दोस्तों दोस्तों आप चले आपके पॉलिटी के प्रश्न, ठीक है, पॉलिटी के प्रश्न चलते हैं कि निम्न में से क्या भारत की संविधान की राज्य सूची में शामिल नहीं है। देखिए दोस्तों, पुलिस, कानून व्यवस्था, कैदखाना, दंड प्रक्रिया संहिता। तो दोस्तों इसका क्या आंसर होगा? तो इसका जो आंसर होगा दोस्तों वो होगा, देखिए दो जो संविधान की राज्य सूची में शामिल नहीं है, देखिए दोस्तों कैद खाना है, कानून व्यवस्था है, पुलिस है, लेकिन दंड संहिता जो प्रक्रिया, दंड प्रक्रिया संहिता है ये नहीं है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास आता है one fifty four. One fifty four प्रश्न क्या बोलता है, निम्न में से कौन सा राष्ट्रमंडल शिखर सम्मेलन भारत की मेजबानी में संपन्न हुआ? तो देखिए दोस्तों ये जो हुआ ये आपका हुआ, ये कौन सा है? तो चौबीसवां शिखर सम्मेलन। करंट अफेयर का प्रश्न मुझे लग रहा है दोस्तों ये। उसके बाद नेक्स्ट हमारे पास प्रश्न आता है दोस्तों कि सांप्रदायिक समन्वय सद्भाव का राष्ट्रीय न्यास किस प्रशासनिक नियंत्रण के अधीन है? तो देख, देखिए दोस्तों इसका सही आंसर होगा गृह विषयक अफेयर्स मंत्रालय, ठीक है, तो होम अफेयर्स मिनिस्ट्री, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न, जातियों अथवा जनजातियों को अनुसूचित जनजा जा, जातियों अथवा अनुसूचित जनजातियों में जाहिर करने की शक्ति का संवैधानिक प्राधिकार निहित है। तो देखिए दोस्तों ये निहित है ऑप्शन सी, भारत के राष्ट्रपति के पास, ऑप्शन सी रहेगा। कमेंट आपके बहुत कम आ रहे हैं दोस्तों, कमेंट करिए। देखिए दोस्तों सेशन को शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा, लाइव बहुत कम लोग हैं। देखिए दोस्तों आपके लिए जो है लाइव क्लासेस चलाई गई हैं, अगर आप इस प्रकार से रिस्पांस देंगे तो कैसे हमारा जो है मनोबल जो है उन्नति करेगा। साहस में कमी आ जाती है दोस्तों, वो एनर्जी नहीं रहती जब आप लाइक शेयर सब्सक्राइब और कमेंट और दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक वीडियो को नहीं फैलाते हैं। नेक्स्ट प्रश्न देखिए दोस्तों, नेक्स्ट प्रश्न आता है मरीचिकाओं को व्याख्यात किया जाता है। तो देखिए दोस्तों ये किया जाता है ऑप्शन बी, पूर्ण आंतरिक परिवर्तन के द्वारा। देखिए दोस्तों आप सिर्फ प्रश्नों को देखिए कि HPSSC किस प्रकार के प्रश्न जो है कंडक्ट कर रहा है। नेक्स्ट प्रश्न, एक तांबे के तार को फ्यूज तार के रूप में प्रयुक्त नहीं किया जा सकता, क्यों? क्योंकि देखिए दोस्तों, तांबे की तार को फ्यूज तार के रूप में प्रयुक्त नहीं किया जा सकता, क्या कारण रहेगा? तो इसका गलनांक जो है उच्च होता है। ठीक है दोस्तों, इसका जो गलनांक होता है वो उच्च होता है। ठीक है दोस्तों, अब ये आपके साइंस और इलेक्ट्रिकल इस ट्रेड से संबंधित ये प्रश्न है आपके। ठीक है, तो नेक्स्ट प्रश्न, नेक्स्ट प्रश्न हमारे पास आता है दोस्तों, तारों <clears throat> में भीषण विस्फोट कहलाता है। देखिए दोस्तों, अगर तारों में विस्फोट होता है, ठीक है, आग लग जाती है मान लीजिए, तो उसे क्या कहते हैं? तो सुपरनोवा, ऑप्शन डी। ठीक है, सुपरनोवा उसे कहते हैं। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न, कैस कैसेट टेप लेपित होता है। तो देखिए दोस्तों, कैसेट टेप जो होता है वो लेपित होता है किससे? तो ऑप्शन रहेगा आपका लौह ऑक्साइड। तो दोस्तों जो कैसेट टेप लेपित होता है तो ये होता है लौह ऑक्साइड से, जो मैंने आपको पहले बताया। नेक्स्ट प्रश्न हमारे पास आता है, गोबर गैस के उत्पादन में होता है। तो गोबर गैस के उत्पादन में होता है दोस्तों 61 का होगा किण्वन। ठीक है, किण्वन जो है वो गोबर गैस के उत्पादन में होता है। ठीक है, गोबर गैस के उत्पादन में क्या होता है? तो वो होता है किण्वन। उसके बाद नेक्स्ट अगर हम बात करें दोस्तों, तो नेक्स्ट हमारे पास आता है तो सिक्सटी टू, सिक्सटी टू हमारे पास क्या है दोस्तों? तो 62 है हमारे पास कि जो कार्डियोग्राफ का जो उपयोग निम्न का पता करने में किया जाता है। तो देखिए दोस्तों, किसका किया जाता है? तो ये किया जाता है हृदय की गति। हृदय की गति ऑप्शन जो होगा वो होगा आपका हृदय की गति, ऑप्शन सी। नेक्स्ट प्रश्न दोस्तों हमारे पास आता है कि जो कार्डियोग्राफ का उपयोग निम्न में से किसके लिए प्रयोग किया जाता है? तो देखिए दोस्तों, कार्डियोग्राफ जो होता है आपका वो होता है आपका हृदय की गति, जो मैंने आपको पहले ही बताया। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न, समुद्री जो अवतीर्ण का एक महत्वपूर्ण स्रोत है। तो देखिए दोस्तों क्या है स्रोत? तो ये है आपका आयोडीन। ठीक है, आयोडीन ऑप्शन डी रहेगा। नेक्स्ट प्रश्न, निम्न में से कौन सा क्षेत्र संरचनात्मक दृष्टि से सबसे स्थायी क्षेत्र है? तो देखिए दोस्तों, संरचनात्मक दृष्टि से सबसे स्थायी जो क्षेत्र है वह है दक्षिण का पठार, ऑप्शन बी रहेगा। ठीक है, ऑप्शन बी। कमेंट आपके बहुत कम आ रहे हैं दोस्तों, कमेंट ज़्यादा से ज़्यादा कीजिए। गुरु शिखर की ए, किसकी उच्चतम चोटी है? तो देखिए दोस्तों, गुरु शिखर जो है आपका वो है आपका अरावली पर्वत। ठीक है, अरावली पर्वतमाला का। ठीक है, गुरु शिखर सबसे ऊंचा पर्वत है। ठीक है, या चोटी है। नेक्स्ट प्रश्न, निम्न में से कौन सी मृदा उपजाऊ होती है? तो देखिए दोस्तों, सबसे ज़्यादा उपजाऊ होती है जलोढ़ मृदा। और काली मृदा में सबसे ज़्यादा उपयोगी फसल कौन सी होती है? तो होती है जो कपास। नेक्स्ट प्रश्न, कि उत्तरी मैदान की जो वाणिज्यिक फसल है, तो उत्तरी मैदान की जो वाणिज्यिक फसल है दोस्तों वो है आपकी गन्ना, ठीक है, गन्ना। ऑप्शन क्या रहेगा? ऑप्शन ऑप्शन रहेगा आपका डी। नेक्स्ट प्रश्न, एसबी जो स्टास के द्वारा जनित बीमारी है, तो देखिए दोस्तों एस जो एस्बेस्टास के द्वारा जनित बीमारी ये है दोस्तों आपकी ऑप्शन क्या रहेगा? ये रहेगा आपका ऑप्शन बी, फेफड़ों का कैंसर। तो फेफड़ों का जो कैंसर होता है वो एस्बेस्टॉस के द्वारा जनित बीमारी है। नेक्स्ट प्रश्न, तो नेक्स्ट प्रश्न जो आपका आता है दोस्तों ये आपका आपका आता है कि अपना खेत अपना काम नरेगा के अंतर्गत एक नई योजना किस राज्य में आरंभ की गई? करंट अफेयर का प्रश्न है दोस्तों, तो इसका सही आंसर होगा राजस्थान के द्वारा की गई है ये, ठीक है। तो मध्याह्न भोजन मिड डे मील योजना संबंधित है, तो देखिए दोस्तों ये जो योजना संबंधित है भोजन के अधिकार से संबंधित है, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न हमारे पास आता है दोस्तों कि संबंधित वृद्धि जैसे कि यह ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना में घोषित की गई है, निम्न में से किसको शामिल नहीं करती है? तो देखिए दोस्तों कौन सी जो है वो आपकी जो संबंधित समृद्धि है, तो गरीबी में घटाव और पूंजी बाजार में मजबूती, उसके बाद रोजगार के अवसरों का विस्तार, लैंगिक असमानता में घटाव। दोस्तों इसका सही आंसर होगा वो होगा आपका पूंजी बाजार में मजबूती। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय स्टेट बैंक को पूर्व में कहा जाता है, तो क्या कहा जाता है? तो ये कहा जाता है आपको जो imperial bank of India, option D. Next प्रश्न, छनकछम एचपीजी के, के प्रश्न शुरू होते हैं। छनकछम लोक नृत्य जो हिमाचल प्रदेश के किस जिले का लोक नृत्य है? तो देखिए दोस्तों ये है आपका लाहौल स्पीति, ठीक है, लाहौल स्पीति। जब लाहौल स्पीति जो है वो सबसे बड़ा क्षेत्रफल की दृष्टि से जो है वो आपका एरिया हिमाचल प्रदेश में आता है दोस्तों। चंद्र और भागा घाटियाँ, चंद्रताल और सूरजताल झील जो है ये जो है आपकी लाहौल स्पीति में आती हैं दोस्तों। और ठीक है दोस्तों, लाहौल स्पीति का कितना क्षेत्रफल है? तो ये है तेरह हज़ार, कितना है दोस्तों? तेरह हज़ार पाँच सौ छप्पन वर्ग किलोमीटर, ठीक है। और हिमाचल प्रदेश का कुल क्षेत्रफल कितना है? पचपन हज़ार छः सौ तिहत्तर वर्ग किलोमीटर। नेक्स्ट प्रश्न, महाराणा प्रताप सागर बांध का दूसरा क्या नाम है? तो देखिए दोस्तों पौंग बांध, ऑप्शन ए रहेगा, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न, जो 1942 में हिमाचल प्रदेश के किस राष्ट्रीय राज्य में पंझौता आंदोलन हुआ था? तो देखिए दोस्तों पंझौता आंदोलन जो हुआ था ऑप्शन सी होगा, सिरमौर जो है वो हिमाचल प्रदेश के राष्ट्रीय राज्य, जो हिमाचल प्रदेश का जिला है, ठीक है, सिरमौर जिला।
तो उसके बाद नेक्स्ट हमारे पास प्रश्न आता है दोस्तों कि सांच दर्रा हिमाचल प्रदेश के किस जिले में है? तो देखिए दोस्तों ये है आपका चंबा जिले के अंतर्गत, ठीक है, ऑप्शन डी रहेगा। बेनगंगा हिमाचल प्रदेश की किस जो नदी की सहायक नदी है? तो देखिए दोस्तों यह है ब्यास की। तो ब्यास की सहायक नदियाँ कौन कौन सी हैं? बनेर, बानगंगा, लूणी, पार्वती, स्यूल, साहल, ठीक है। तो ये जो है ब्यास नदी की सहायक नदी हैं। और दोस्तों अगर बात करें रावी की, तो रावी की हैं भांदल, छत छतरानी, स्यूल, साल, ठीक है। भंदरानी, बनेर, बानगंग जो रावी की हैं, ये जो है आपकी कौन कौन सी हैं कमेंट करिए। तो रावी की हैं भांदल, ततागिरी, छतरानी, स्यूल, साल, ठीक है। सतलुज की सतलुज की जो नदियां हैं वो है चंद्र और भागा, जिनसे सॉरी हाँ बसपा और स्पीति है दोस्तों सतलुज की, और चिनाब की है चंद्र और भागा, ठीक है। तो इस प्रकार से आपने जो है याद रखनी है ये। रेणुका रिवालसर झील हिमाचल प्रदेश के किस जिले में है? तो देखिए दोस्तों रिवालसर जो है वो मंडी जिले के अंतर्गत पड़ती है, ऑप्शन ए होगा। पार्ट सी जो राज्य बना था दोस्तों हमारा वो तीस देसी रियासतों को मिलाकर जो है वो हमारा पार्ट सी जो राज्य बनाया गया था, ठीक है दोस्तों। नलवाड़ी मेले की मुख्य जो विशेषता है दोस्तों वो है बैलों के जोड़े की पूजा करना। नेक्स्ट प्रश्न, नए वर्ष और बिलासपुर जिले के अंतर्गत ये मनवाया जाता है नलवाड़ी मेला, ठीक है। तो री लगा है यहाँ पर लेकिन डी होता है, ठीक है, नलवाड़ी, शायद यहाँ पर करेक्शन करने की जरूरत है। नेक्स्ट प्रश्न, नए नए वर्ष को मनाने के अवसर पर निम्न कौन सा नृत्य प्रस्तुत किया जाता है? तो देखिए दोस्तों नए जो तो ये किया जाता है लोसर सा नृत्य। और कमेंट करिए किस डिस्ट्रिक्ट में मनाया जाता है, जल्दी से जल्दी कमेंट आपके आने चाहिए। तो नेक्स्ट प्रश्न, बाबा बालकनाथ सुप्रसिद्ध मंदिर किस जिले में है? देखिए दोस्तों ये है आपका हमीरपुर। और हमीरपुर की अगर हम बात करें तो हमीरपुर क्षेत्रफल की दृष्टि में सबसे छोटा जो जिला है हमीरपुर है, एक हज़ार एक सौ सतासठ वर्ग किलोमीटर इसका क्षेत्रफल है, ठीक है। जनसंख्या में सबसे अधिक आबादी वाला क्षेत्र है और सबसे साक्षर जो है ये हमीरपुर जिला है, ठीक है। उसके बाद ये जो आपके प्रश्न चले आप दोस्तों, ये चले आपके करंट अफेयर के जो यहाँ तक थे 86 तक, बाकी जो मैंने स्किप किए। बाकी रीजनिंग का प्रश्न आता है दोस्तों, रीजनिंग का इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन, देखिए कमेंट करिए जल्दी से जल्दी, इसका होगा इनमें से कोई नहीं, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न 188 आता है, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए। देखिए दोस्तों सॉल्व आपने खुद करने हैं ये। नेक्स्ट प्रश्न, तो नेक्स्ट हमारे पास आता है, इसमें ऑप्शन ए रहेगा और जो अगला प्रश्न है इसमें ऑप्शन जो रहेगा वो बी रहेगा, ठीक है। सॉल्व इनको बाद में करेंगे कभी, ठीक है। बाकी इंग्लिश के प्रश्न आते हैं, इंग्लिश का प्रश्न है तो इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों ये आपके पास मीनिंग दिया गया है इडियम्स, ठीक है, तो यह आपका सही आंसर होगा इसका ऑप्शन डी। और एंटोनिमस इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों ये होगा आपका ऑप्शन बी, और सिनोनिमस का आंसर सही होगा ऑप्शन ए। और उसके बाद अगर रही बात नेक्स्ट नाइन्टी वन हंड्रेड नाइन्टी फोर, तो ये फिलिंग इन the blanks है, तो इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों ये भी ऑप्शन बी होगा। उसके बाद करेक्ट स्पेलिंग आपने बतानी है, तो इन चारों में से करेक्ट स्पेलिंग कौन सी है, तो ऑप्शन बी रहेगा, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न हिंदी के पांच प्रश्न है दोस्तों। तो शुद्ध शब्द पिंजरा किस प्रकार से लिखा जाता है, तो देखिए दोस्तों पिंजरा जो है वो आपका लिखा जाता है किस प्रकार से लिखा जाता है, इस प्रकार से। चयन का संधि विच्छेद कीजिए, तो चयन का जो संधि विच्छेद होगा दोस्तों वो होगा आपका किस प्रकार से होगा चयन का संधि विच्छेद, तो चयन का संधि विच्छेद होगा चे जमा अन। आंखों आंखें ठंडा करना मुहावरे का अर्थ होता है दोस्तों क्या होता है, ऑप्शन प्रिय वस्तु को देखकर सुख प्राप्त करना, मतलब, ठीक है। उसके बाद लेट लोटा डोरी में कौन सा समास है, देखिए दोस्तों द्वंद्व समास है, ठीक है। नदी का पर्यायवाची नहीं है, तो देखिए दोस्तों नदी का जो पर्यायवाची नहीं है वो देखिए ये नहीं है मे मेदनी, बाकी सभी जो है तरंगिनी, नद और निर्झरिणी, ठीक है, तो ये जो है वो नदी के पर्यायवाची हैं। तो दोस्तों कैसी लगी आपको वीडियो, लाइव सेशन कैसा लगा कमेंट जरूर करें, और पीडीएफ के लिए आप telegram Group को ज्वाइन कर सकते हैं, वहां से आपको जो है इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। पीडीएफ से आपको क्या फ़ायदा होगा, एक बार फिर से आप जो है एक क्वेश्चन सेट लगा सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय हिमाचल, वंदे मातरम।